प्रस्नी ये था कि जीवन में सार्थत्ता महत्वपूर्ण है या सफलता प्रणाम, सोच इंडिया के अध्यात्मिक परिचर्चा का मंच, शब्द हमारे अर्थ तुम्हारे इसमें अगर मैं कहूं अध्यात्मिक शोध करता तो कोई अतिशोक्ती भी नहीं होगी भगवद गीता का लगभग दोहरे सतक मार चुके हैं भगवद गीता को पढ़ने में और शायद अब भी अपने आपको क्लास के सबसे अंतिम बेंच पर पाते हैं आज हमारा स्वभाग्य है कि हम उनके साथ उनके वानी के साथ उनके विचार के साथ साक्षातकार कर पाएंगे मैं उनको अपने नीजी जिन्दगी में ही बाउजी के नाम से संबोधित करता हूँ आज भी उसी नाम से संबोधित करूगा और उनके नाम को जाननी के लिए वो पटी आएगी, उस पटी पे पढ़ लीजाएगा उनका नाम होगा, मैं उनका नाम ले नहीं सकता मैं उनको बाउजी से संबोधित करता हूँ और बाउजी ही बोलूगा मेरा प्रस्ण था आज सुबह का तो उन्होंने कहा मैं तुम्हें कैमरे के सामने जबाब दुना प्रस्ण ये था कि जीवन में सार्थत्ता महत्वपूर्ण है या सफल था बाउजी ये प्रस्ण मेरा आप से है सुबह भी और अभी भी आप सभी को मेरे नमस्कार, जीवन सबल तो भोत लोगों का होगा। जैसे बच्चा पढ़ता है, एक्जाम देता है, पास होता है, एक क्लास से दूसरी क्लास में चला जाता है, ये भी स्फलता का एक पेमाना है, एक वित्ती ये बनना चाहता है, वो बनना चाहता है, जैसे अभिता बच्चन जी ने बहुत उंचाई को चुगा, ये स्फलता है, सचिन तैदुलकर ने टिर्केट में उस महानता को पराप्त की यह सफल्ट निलगाई है हमारे कोई भी विज्ञानिक लगाई है सब ने सफल्टा की परीवासा को अलग लग दिया है पर सार्थक्ता कितनी हुए जीवन का सार क्या समझा जीवन की सफल्टा से सार्थक्ता कर दो के काम है मैं एक्जांपल देता हूं मैं अभी ताप का जो बाभजी के नाम से बोलते हैं अभी ताप के जीवन से मैं प्रीचे देना चाओंगा है अमारे उस अभी ताप से कम नहीं है बच्पन में पढ़ा पढ़ाई में अच्छा हूँ नंबर लेकर आया जहानों क करनी थी कई कुछ मिलने थी जब दोम गढ़ी नहीं मिली एक्सपिरिएस मांगा गया तो अटेपिक दो पेपर दिये थे अच्छे नंबरों से पूला हूभ जब नंबरों को छोड़कर अपने का श्युदिपट माँ तो एक्पिरिएस निके पास नहीं था तो बास होकर इन्होंने अपने सारे सैटिफिकेट को हाग के अबाले कर दिया और एक ब्लैंक हो गया और जीवन से इतना निरास हुआ है अपने आप में मैं क्या करूं क्या ना करूं उसी जात्रह में यह अपने गाउप्यार से दिल्ली आप गया दिल्ली में भी अपने आप में काफी स्टरगल करते हुए दिल्ली से या पैसे वालों से समाज से ये एक ऐसा विरोदी हो गया हम अगर आज की भासा में बहुत सा ये मावादी बन गया और पैसे वालों से घ्रिना करने लेगा हाकिर परमात्मा का असिदवाद मिला समाज के लोगों का साथ मिला जब लोगों का साथ मिला तो समाज के परती जो घ्रिना थी समाज के परती इसके मन में प्रेम जगा और आज सिक्षाले इसकी मेहनत है इसका पेपर सोच इलिया इसकी मेहनत है और एक नई नई चीजों को लेकर आता है मैं सबल कह सकता हूं इसका जीवन सबल नहीं हुआ इसका जीवन सार्थक हुआ है जीवन सार्तरता ही हमारा जीवन का प्रीच्चे होना चीए जिस दिन हम जीवन के इस सार को समझ जाएंगे हमारा जीवन सार्तर को किसी और के काम में लग जाएगा किसी और के काम में अगर हम करेंगे यही परमात्मा का काई कहलाएगी कल हम बात करने लगे तो मेरा जीवन अ सार्थक समझों तब मैंने अभिताब को कहा काम करो मौन होकर जब मौन होकर करोगे हम अपने आभी गोन हो जाएंगे आज सिक्षाले कोन चला रहा है मैं समझता हूँ मौन होकर काम कर रहे हैं तो हम तो सभी गोन है फरमात्मा के कारी फरमात्मा के द्वारा हो रहा है इन बच बगवान को देखेंगे, और इनके लिए हम करेंगे, आने वाली पिटी हमारी यह है, आने वाला भविसे ही है, यह समाज के सभी लोकों का जो समर्थ है, उनको इन बच्चों में, इन बच्चों के लिए, ऐसे बच्चों के लिए हमें करना चाहिए, मैं गूँगा जीवन को स सात्र मुष्टी, जन्यवाद जैसुगा.